अक्षय के फैंस के लिए बड़ा नहीं, बहुत बड़ा दिन है आज। जिस मूवी को बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ा, मैं कहूँगा कि AKSHAYKUMAR सर के जो फैंस हैं वो बैटल तो जीत गए, लेकिन आधा, क्योंकि अभी मूवी आना बाकी है और मूवी हिट, सुपर हिट या ब्लॉकबस्टर या फिर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर होना बाकी है। लास्ट की पांच मूवीज़ अच्छी नहीं गई है, उसमें से कुछ मूवीज़ फैंस पे था कि वो हिट हो सकती थी, वो थी भाई राम सेतु स्पेशली। मैं बच्चन पांडे को कुछ नहीं बोलूँगा, उसका बीजीएम और AKSHAYKUMAR का लुक छोड़ के बाकी कुछ अच्छा नहीं था। Specially story, Prithviraj was bad. अगर मैं बात करूँ, और रक्षाबंधन अच्छी थी, लेकिन मैं ये मान सकता हूँ कि त्यौहार के दिन शायद जिस तरीके से उसकी स्टोरी थी लोग शायद नहीं गए हो। पर राम सेतु का मैं कोई भी ब्लेम नहीं कर सकता हूँ भाई AKSHAYKUMAR सर पे, ये पूरी की पूरी फैंस की गलती की इतनी बेहतरीन। अरे यार, लोग बोलते हैं भाई AKSHAYKUMAR सर के फिल्म्स की फीस ज़्यादा होती है, कुछ AKSHAYKUMAR के फैंस बोलते हैं भाई राम सेतु 140 करोड़ की फिल्म थी, मैं मानता हूँ बजट, पर वो मूवी ओपनली भारत में 200 करोड़ डिजर्व करती थी क्लियरली। अगर तू झूठी मैं मक्कार जाती है 149 करोड़ भारत में और वर्ल्ड वाइड 225 करोड़ जाती है, तो क्या राम सेतु 250 करोड़ वर्ल्ड वाइड जाना डिजर्व नहीं करती? मैं 300 की नहीं बात कर रहा हूँ, और वो भी वर्ल्ड वाइड बोल रहा हूँ मैं, नहीं कर रही थी हाँ डिजर्व। 92 करोड़ के आसपास उस मूवी का कलेक्शन होना, जो इतनी बेहतर मूवी थी, आई थिंक वर्ल्ड वाइड हुआ था वो भी, इतना कम कलेक्शन। इसीलिए AKSHAYKUMAR के फैंस पे बिलीव नहीं है। और मैं जब तक वो मूवी को ब्लॉकबस्टर या फिर हिट भी नहीं बना देते ना, तब तक उनको मैं ये याद दिलाते रहूँगा, क्योंकि गलती गलती है। मैं ये नहीं बोलूँगा आप सेल्फी जैसी मूवी को ब्लॉकबस्टर बनाओ, वो तो फ्लॉप होनी ही थी। वो AKSHAYKUMAR ने गलत मूवी का रीमेक बनाया था, स्पेशली जब फ़ैन मूवी आई थी शाहरुख खान की, और ड्राइविंग लाइसेंस का जो लाइसेंस ये था वो रीमेक, स्पेशली जब बॉलीवुड में बनी थी फ़ैन जैसी मूवी, तो ये मूवी को एक्सेप्ट करने का कोई सवाल नहीं था। और उसमें कोई AKSHAYKUMAR की कॉमेडी नहीं थी कि भाई कॉमेडी बचा लेती, यहाँ पे कुछ भी नहीं था। पर अब कोई बहाने नहीं है आपके पास कि ये मूवी क्यों नहीं चली। आप बाद में ये मुझे बोलने पे मजबूर मत करो कि भाई OMG 2 क्यों नहीं चली। नहीं, सच बोल रहा हूँ मैं, बिलीव नहीं करता हूँ AKSHAYKUMAR के फैंस पे जब तक मूवी का। देखो भाई, मैंने AKSHAYKUMAR के फैंस जो लोग बोल रहे हैं ना ब्लॉकबस्टर ब्लॉकबस्टर सब कमेंट्स में, मैं बोलूँगा भाई ब्लॉकबस्टर बोलने से और होने में बहुत फ़र्क है। और मैं AKSHAYKUMAR के फैंस पे बिलीव तभी करूँगा अगर ये लोग OMG 2 का को अपना बजट क्रॉस कराए। भाई सबसे पहले तो बजट क्रॉस कराए, मैं हिट सुपर हिट की बात ही नहीं करूँगा यहाँ पे। पहले आप, मुझे नहीं पता एग्जैक्टली अभी बजट क्या है AKSHAYKUMAR की फिल्म में, वो वैसे बोला जाता है केप ऑफ गुड फिल्म्स की अगर फिल्म है तो 70 करोड़ के आसपास बजट है, AkshayKumar की फीस उसमें इन्वॉल्व नहीं होगी। पर भाई अकॉर्डिंग टू कुछ आर्टिकल्स AkshayKumar सर ने अपनी फ़ीस कम करके 2-3 प्रोड्यूसर से वो, तो AkshayKumar ने अपने जो 50-60 करोड़ इवन 100 करोड़ कुछ फिल्मों के लिए लेते थे, उन्होंने सब कुछ कैंसिल करके 35 करोड़ इस फिल्म के लिए लिए हैं। और अगर ऐसा होता है तो इस मूवी का बजट मिनिमम 100 करोड़ के ऊपर है, अगर वो 35 करोड़ में ऐड करूँ तो। पर फिर भी सवाल यही उठता ना, और आर्टिकल्स में तो गूगल पे तो कुछ जगह पे इस मूवी का बजट लिखा है 150 करोड़ OMG 2 का, और 2 आवर्स 36 मिनट्स की ये फिल्म है। और अगर 150 करोड़ बजट है तो मैं AkshayKumar सर के फैंस पे कितना बिलीव करूँ, अभी भी मुझे थोड़ा डाउट है। और हाँ, कंटेंट अगर अच्छा होगा ना तो भाई मैं ब्लेम करूँगा AkshayKumar के फैंस को। जैसे राम सेतु में कंटेंट था, वहाँ पे AkshayKumar की नहीं गलती थी, वहाँ पे फैंस की गलती थी। कभी-कभी एक्टर्स की ब-, ग-, एक्टर्स की भी गलती होती है, मैं भी मानता हूँ। पर राम सेतु जैसी मूवी को बुरा लगा था यार मुझे उस टाइम पे, याद है मुझे रिव्यू करने के बाद जब मैंने 10th डे का कलेक्शन बताया था, मुझे याद है राम सेतु का आंखों में आंसू थे मेरे, अभी याद नहीं मेरे पास वो वीडियो है या नहीं। आई वॉज सैड कि ये मूवी नहीं चल सकती भाई भारत में ऐसी। देखते आज OMG 2 का ट्रेलर का टाइमिंग तो सुना है मैंने 11 बजे आने वाला है और वाईकॉम 18 पे। ट्रेलर व्यूज़ वगैरह मैं हर 2 आवर में, 1 आवर में, 3 आवर में, 6 आवर के बाद, 9 आवर के, 18 आवर के, 12 आवर के और 24 आवर्स वाला वीडियो तो बनाऊंगा। मेरी तरफ से जितना हो सके मैं फैंस को इवन gadar2 को भी लेके एक ये करने की कोशिश करूंगा कि भाई gadar2 और OMG 2 के अच्छे व्यू वीडियोस लाने की कोशिश करूंगा। Advance Booking भी पल पल की खबरें दूंगा, ट्रेलर के 4-5 रिव्यूज़ करूंगा अगर आप लोग चाहे तो। एक ट्रेलर का रिव्यू तो फुल ट्रेलर रिव्यू डिटेल करेंगे, टीजर जैसे gadar2 के वक्त किया था। पर इससे कुछ नहीं होगा, आखिर फैंस को जाना पड़ेगा थिएटर में। क्या जाओगे? ट्रेलर है भाई, 11 बजे आएगा, ऐसा अपडेट है। एंड थोड़ा ज़्यादा बोल गया मैं, सॉरी फॉर दैट, पर शायद जगाना ज़रूरी है आज से ही AkshayKumar के फैंस को। हाँ, मैं ये खुद बोल रहा हूँ, लेकिन एंड में AkshayKumar के फैंस को पूरा ब्लेम नहीं कर सकता मैं। अगर मूवी में कंटेंट नहीं अगर आपको पसंद आया, नहीं होगा, हो, हुआ ना, मैं आप पे ब्लेम भी नहीं करूँगा कि भाई OMG 2 के साथ ऐसा क्यों हुआ। आजकल सिर्फ कंटेंट ही चलता है बाय द वे. हाँ, कंटेंट चलता है और कुछ मूवीज़ का फेक कलेक्शंस चलते हैं, तो अब दो ही चीज़ें चलती है बॉलीवुड में। तो फेक कलेक्शन AkshayKumar नहीं देते हैं भाई, मैं सीधा बोल रहा हूँ। वो मूवी को फ्लॉप होना दिखाना एक्सेप्ट कर लेते हैं, पसंद करते हैं, लेकिन कभी भी फेक कलेक्शन तो नहीं डालते हैं भाई। अब पता है कि किन मूवीज़ के बारे में बोल रहा हूँ मैं बाय द वे. तो भाई दो ही चीज़ें, आइदर मूवी एक तो हिट सुपर हिट होने के चांसेस हो जाता है, या फिर फ्लॉप या फिर फेक कलेक्शन। तो फेक कलेक्शन AkshayKumar की डिक्शनरी में नहीं है भाई।
एक तो हिट होगी या फिर फ्लॉप होगी, ये ऐसा ही है। पर अगर कंटेंट ख़राब होगा ना, मैं अगर मैं कुछ नहीं बोलूँगा फिर AkshayKumar के फैंस को, फैंस को ब्लेम नहीं करूँगा, सीधी बात है। पर फैंस का सपोर्ट भी तो ज़रूरी है। अगर कंटेंट अच्छा होगा तो भी तो नहीं करते हो आप लोग। राम सेतु का हाल देखो ना, आप, आप पर है सब कुछ। ट्रेलर आएगा 11 बजे। आपको क्या कहना है इस मूवी के बारे में बताइए।